हाई फ्रेंस तो चलिए आज हम बनाएंगे एक पहुंचू जो कि हमारे 10 से 12 साल के लड़की के लिए हम पहुंचू बनाएंगे तो देखिए उसके लिए मैं यह दो कलर की उन यूज करूंगी मेरे पास वाइट कलर है और एक पिंग कलर है तो स्टार्ट करेंगे हम वाइट क पहुंचू एक बार फिर से बता देती हूं इस तरीके से न दागा लेंगे और दो उंगलियों पर इस तरीके से जो मारा सामने वाला दागा है उसको पीछे वाले दागे से निकालते हुए नौट लगा देंगे अब हम चैन बनाएंगे दो थीन चार फांचू टोटल इसमें 98 हम चैन लावाएंगे नो देस ग्यारा बादर के तुम मैं इसमें 98 चैन बना ली है और चैन कम्पीट करने के बाद मैं जो इसका स्टार्टिंग पॉइंट है वहां पर आएंगे और सिलिप स्टिच के साथ मैं इसको जोइन कर देंगे जो हमारी फर्स्टinizi चैन स्टिच मैं घराड़ा प्रस्ट चैन कर देंगे Bür। जोइन करने के बाद में98 चैन में मैं प्ली मैं keluar नाउयर। 3 चैन भी भनाने को पार न ह Pork Road एक चैन एक क्रोषिय अखर एक डॉआ कि फिर से खीन सटिच में एक डबल क्रोषिय का है तरीकिय से वर्ल चैन सब्सक्राइब बादेबोगोगेरीट पिछी Só फिर सेगा जबादी ऑड़ा इसी ही तरीके सहों रखे दबल क्रोशिय करतें है गाव भूर माणी करें हैं तो फोर्टियट चैआन में गंडेते हैं ने सावा क्रोषी मराहिए में इसेंटर में मार्कर लगाया है जिसेंटर का पता चल सके अधिक कम्प्लीट करने के बाद एक तबल कुछी हम और बनाएंगे क्योंकि हमारे पास एक चैन भी इस तरह है कम्प्लेट हो चुगा है अब यह जो एक दो तीन की हमारी चैन हमने बनाई थी स्टार्टिंग में उसके अंदर हम क्रोशिया हो गालेंगे और स्लिप स्ट्विस के साथ में इसको जॉइन कर देंगे और जॉइन करने के बाद हम तीन की चैन बनाएंगे अब देखिए यहां स हमारे टीन की चैन है दो हमने डवल करोशिया हो गए वस्तो पह्तीर हम इसकषिए हो स messing जह से हमने 3 डवल करोिया और वहां से हम तेम प्लेस पर हम तीन की आपकर लेकी हमारे पास तोटलningar अब स्टीन बनाने के एक लोकी हे जुआखं के जो चॉछ चार दूबल क्रोसिय जिन में से हम करें इसान ऊचिप करेंगे हुआ एं दीन हमें करेंगे और हमारा फॉर्त चैंट स्टिच है युई एक लकर बनादें का ना क्यों सब्सक्राइब करेंगे तरह से 2 x 3 fifteen बूब णुजार को सुजागा है Das不是 का यहां ना कि लिए दो की ना कि दो की टिन की टिन इसक्राइब करेंगे गाउट है जो हमारा फूर्ट चैनि स्किप करेंगे और हम एक सिंगल क्रूशिया करेंगे एक और दो दो क्रूशिया लाएंगे एक दो तीन चैनि और लागे बनता है तो पिर से एक स्किप करेंगे और फॉर्थ चैन स्टिच में एक सिंगल क्रोशिया करेंगे 5-2-1-2-4-3-34-4-3-34-4-2-4-4-4-5-4-4-4-4-1-2-3-34-5-5-5-7-37- руcosteriem 4-4-4-4-4-4-5-5-3-3-34- Steel-8- millimeter-4-4-4-4-4-4-4-4-4-5-5-5-0-1-2-3-4-4-7-45-4-4-4-5-7-5-9-5-8-5-5-5-8-7-5-7-5-5-8-4-5-7-0-7-5-9-5-1-2-7- toss profit ऐसी ही टरीके इस तरीके इसी ही हमें निसमे कर शिर का रुसर कर्म कर नारे के तरह यूरल बनाँगे पाइए पनिन के और लिड़नी खुक्तव टरुक्तव में स्टमी पड़ा इसी तरीके इस स्टीच आपान निया दिसमें बनाया तो है फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, तोटल हमारे पर दो डबल क्रोशी हो गए, फिर से एक और बनाएंगे, उसी जगा पर तीन डबल क्रोशी है, और एक, दो, तीन की चैन, फिर से तीन डबल क्रोशी है, एक, दो, तीन की चैन, फिर से तीन डबल क्रोशी है, एक, दो, बनाएंगे एक दो तीन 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 की चैन करेंगे और चॉत्षा है उसमें एक डबल करोशिया बनाएंगे लेकी करेंगे एक दो तीन स्किप करेंगे और फोर्थ में सिंगल क्रोश्या करेंगे फिर से 2 की चैन लेंगे और एक दो तीन फिर से पो कॉर्द्स पर सब्सक्रान झालेंगे तो इसी तरीके से पूरा राउंड कमप्लेट करीं कर दिया है एक गजिया कम्प्लीट कर लिए है मैंने आप 2 खाझ बना लुए अब दिखली है लाओ तो धियर की चैन बना ली स्टार्टिंग माई सब्पार्टिंग मैं उसका जो फर्स्ट चैन स्टिच है उपर से इक डो तीटिछ जो मरब फ़स्ट चैन स्टिच है उसकी अं 3 की चेन नहीं तो करेंगे दो डबल तो चूचिय कुट हमारे पास में पस्तीन होगे अफेज एक दो थीन की चैन और समें प्लेस पर तीन डबल कुछिट है 3 किजैन न स्टार्ट हो गवे लिएन्समें your this much अब हैं एसमें बटरफ्ल्य डिजैन बनांगे मैं अब हैं ऑफय वह किस तरीक अ बनाईगे तक करेंगाप्ण, thank you अब इसमें बनाना है तो हम किस तरीके से बनाने तो और यह तो इसे लिए इसको आप चाहे तो इस तरीके से इसको मोड़ लीजिए एक दागा लिया दो त्हीं दागा लिया तीन दागा लिया चार पांच छे दागा लिया और यह साथ यहना साथ बार इसमें से लिया है अब देखिए दागा लेंगे फिर से अब जो हमारे दो भागे रहें एक साथ निकालेंगे फिर से 2 को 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 एक साथ निकालेंगे फिर से 2 तो ते तीन की चैन थी अंदर एक दो तो तीन डबल क्रोशिय की ए और एक चैन ले लिए पिर से इसी जगह पर एक दो तीन डबल क्रोशिय है तो तोटल हमने छे डबल क्रोशिय बनाए बीच में एक की चैन ले अब देखे यह जो हमारा सेकेंड डबल क्रोशिय है उसके अदर हम फिर से साथ बार इस तरीके से धागा लेंगे पर दागा लिए अगर आप चाहें तो इस तरीके से एभी कर सकते हैं एक दगा लिए दो देताब इसको मूर लीजे दगा लिए तीन चार पांच छे साथ बार लिए और साथ बार ही हम इसको दो दो करके निकालेंगे एक दो तीन चार पांच छे एक साथ बार इस तरीके से हमारा एक पैटन बन के तैयार होगा लेंगे अब यह हमारा सिंगल क्रोशिया है इसके उपर हम एक डबल क्रोशिया करेंगे जिस तरीके से हम ने यह पैटन बनाया है से इन तरीके से हम यह वाला जो मरें इस देचास में बनाएंगे बता देती हूँ एक बार और एक धागा लिया तो फिस से धागा तीन चार पांच छे साथ साथ बार लिया है इसको साथ बार ही हम निकालेंगे दो दो धागे करके एक दो दो दीन चार पांच छे साथ यह लास्ट रूब मुआ को दाख जा किया है दो पांच दो हूँ यह साथ टीन डबल पोस्यक्र जाएँ पिटीन दो 1 तू दीन टेंगे बनाए पिसम् knappटीन डबल कुशियर् वालाइंगे टीन जार्म पांच गलतीन बिचक छे दबल क्रोस हो वे पीछ में चैनल इनी नी से बाद को बाद केàiभ़ेगे. न उन्हें रे तरीक सरी करी सबगते। कुछ एंगे पमदें सुर्सायकों ने दॉट रिपकर तरह सब्सक्राभें से करते हैं,। दो धागे एक साथ भालेंगे, एक, दो, तीन, चाट, पाँच, छे, एक साथ, लबासता है, इन्दो को एक साथ. तरीक से मारे दो पैटन बनके त्रयार होगे, रूआ है. स्टेब करने लाजड की मैं इसको तeszुम्टेर करते हुडnak कि चैनर थेति वाल जो हमारा पुईंट यो किस तरीके से करना है लास्ट का पैटन है कम्प्लीट हो गया है मेरा अब दढ़ा लेंगे प्रूशिया पर एक जिस तरीके से हम तीन दबल पर बनाते हैं उसी तरीके से बनाएंगे तेन दबल पर गिया और एक तो दीन दबल पराइंगे और फिर से सेम जगह पर एक, दो, और तीर, तीन डबल क्रोशिया कर लिया, तहगा लेंगे क्रोशिया पर, और देखें, जो हमारे नेक्स्ट वी स्टिच है हमारा, उसमें हमें डिजाइन बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, फिर से, एक, दो, दो, करके निकालेंगे, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, अब इन सब को एक साथ दागा लेंगे, जहां हमने तीन की चैनली थी, उसके अंदर हम तीन डबल क्रोशिया, और एक चैन और फिर से तीन डबल क्रोशिया करेंगे, एक चैन ले लेंगे, एक, दो, तीन, फिर से सीम तरीके से पैटन बनाएंगे, साथ बार लेंगे, एक दागा लिया, तो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ बार ही निपालेंगे इसको, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, लास्ट कैस को निकाल देंगे, दागा लेंगे, और जो हमारा से इंगल क्रोशिया है, उसके उपर हम डबल क्रोशिया करेंगे, दागा लेके सेंगल पैटन बनाएंगे जिस तरीके से हम ने यह बनाएंगे, इसको पेटन मेरा कंप्लीट हो चुका है, वाल राउंड कंप्लीट कर लिया है, मैंने लास्ट में आ गी हम इसके, अब लास्ट माने में अब दीके एम ऐक दो और तीन, इधर भी तीन है, और बनाई थी तर्टिक में तीन की चैन बनाई थी उसके अंदर स्लिप स्टिच के साथ में जोइन करते हैं यहां से अमारा यह राउंड कम्प्रीट हो जाता है इसको कट कर दूंगी तागे को यहां से यहां से मैं दूसरा कलर यूज करऊंगी जो में पस होए पिंक कलर हो देखे सेम तरीके से समें नोट लगाएंगे जहां से हमने इसको ज़िद किया है वहीं से हम इसको स्टार्ट करेंगे त्थार के से थार्ट किसे थोड़ा से टाइट कर लेंगे दोनों द्वागा को साथ पहने लेंगे आच एक तो ओ यह तो तर देखेंगे ने ओपर तकाएंगे हम श्लीप स्टिच कर दो भी है इस एक दो एक तो पिर थे तिन बनाएंगे और एक तो डूबल क्रोशी बनाया टोटल मेर पस तीन डूबल क्रोशी हो गए तीन की चैन फिर से सेम प्लेस पर तीन डूबल क्रोशी है एक तो तीन रहीं के दो खीजैन लेने के बाद में यह जो घुटी यह जो मरे लास्ट का जो में लिए उसमें हमें में आजए लेडरेकर बनों से अबिछा द्वारश में 1 ऑडों निए तों आखर सिर्गट कि स्दाइन में 3 कीषिए तों सीकड़ लास्ट क दवाड़ क्रोशी एक सिंगल क्रोशए में इससे 1 और 2 कीषो जैगे और दिखेसे आज लास्ट का दवल को सियह उस्सक्रक्रशिय हम जहां हमने चैनल लेती जगह पर एक डबल क्रोशिया एक बहुत तीन प्लेस पर हम एक डबल क्रोशिया पर और करेंगे तरीक से मारे पास यह वी स्टिच बनके तियार हो जाता है दो की चैनल लेंगे अब दो की चैनल लेंगे और जो हमारे एक चैनल का गयफ है उसमें हम एक डबल क्रोशिया तीन की चैनल और एक डबल क्रोशिया पर हम एक सेम पैटन बनाएंगे जो हमने स्टार्टिंग में बनाया था एचेस कोफ़ीता स्चास पर बांगे ह सबसें जब सब्सक्राइब गई कर देऊ और 1100 को सबसें संग्ल क्रोशिया एक सिंग्ल क्रोशिया सबस्टाना हमारा फिर से मिल स्टार्ट हो जाएगा गृणि ये इग स्पषय कि तेलम सींगर करना है और उसे में प्र हे चैन करते हैं और इक स्तार्ट प्र कर्वाइबत है तो छीन जो भी करें ये विद्च प अब सक्षाल आए और शीन दूल पर ऑद वो कि छो मैं भीद करते है तो हमीं बड़ंक पास oven को आए बीच अब डिगा श्क्राहत करेंगे गांस बनाई एकारी वाने को पास利ों डबर इंपीटारो होगे टौटला के लिगा नमादे बस तीन डबल कोशिएвой टोटल के बलाई बनागे एक और दो कि चैन दी जाए इसे उपर पार जो हमारी सिंगल क्रोशिया थी एक डबल क्रोशिय बनाएंगे उपर और दबल क्रोशिय बनाने कि बाद में फिर से देखिए रागा लेंगे क्रोशिया वर यह जो हमारे वी स्टिच है, वी स्टिच के अंदर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, साथ बार धागा लिया, साथ बार ही हम इसको निकालेंगे, दो दो धागी करके निकालेंगे एक साथ, यह सामने लास राउंड में किया था, दागा लेंगे करोशिय पार, तो तीन की चैन है, इसके अंदर हम छे डबल करोशिय बनाएंगे, तीन डबल करोशिय फिर एक चैन, और फिर से तीन डबल करोशिय एक, एक, 17, 18, 19, 20, 21, 21, 21, 22, 22, 22, 23, 24, 25, 25, 26, 26, 27, 29, 30, 29, 30, 30, 30, 40, 21, 22, 22, 23, 22, 23, 24, 27, 29, 29, 30, 31, 32, 23, 25, Двяк Ranch, 29, 29, 32, 24, 25, 26, 36, 36, 37, 26, 27, 28, 29, 33, 29, 30, 35, 30, 40, 32, 35, 30, 34, 30, 30, 25, 42, 46, putting 30, 31, 30,vil, 27, 38,awa 30, 30, 43, 35, 68, 40, 30, 44, lil, 16, 30, 46, 60, 50, 45, 30, 43, 40, 45, 234 दोस दोटेचों को एक साथ निकालेंगे, साथ लेते हैं साथ ही बार हम शाद निकालेंगे कि इस तरी इस तरी के उमारा पैटन बन के तियार हो जाता है धागर लेंगे कुरूशिय अपर हम एक डबल पूशिय अपर हम फिर से यह वी स्टिचे इस के अंदर फिर से हम चार बार लेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, साथ बार लेंगे, छे, साथ, साथ बार ही हम इसको निका देंगे दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, दो बुचे, साथ बन दिया, पिर से एक, दो, तीन, तेक चैनल लेंगे और यह स्टिन, दो, तीन, धाज, साथ बार लेंगे, यह से एक, धाल लीके पर आजए, तो, फिर से धाल तीन, चार, पाँच, छे, साथ, एक, तेक, साथ, एक, 2 3 4 5 6 7 इसके बन चुके हैं इस तरह के से इस तरह के से बनती आ रही है इसी तरीके से पूरा रउंड अपर कप्रेज़ करेंगे यह देखिया मेरा सेंटर है यहां तरीके से मैंने तीन दबल कुर्षी एए चैनल तीन की दबल कुर्षी ए तरीके से हमें आपने इधर यह दूसरे हमारा पॉइंट है हमें यहां भी इसी तरीके से करना है ठीक है और पूरा रांड हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे और देखिए मैं इसमें चार रांड पिंक के कंप्लीट करूंगी और एक रांड मेरा वाइट का कंप्लीट होगा तो मैं इसको कंप्लीट करके फिर आपको जैसा मैंने आपको बताया था कि 4 राउंड मैंने पिंक में कम्पलिट किया है और एक राउंड मैंने वाय का कम्पलिट किया है मैं 1 एक रौंड वाइट का है और 1,2,3,4 लॉख लगाए लगाएं यह थोड़ी सीधर एक चगा छोड़ी है जहां मेरा एक टसल लगेगा तो मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से लगाँगी तो देखिए उसके लिए दो द्रगों को एक साथ किया है वाइट और पिंक को इस तरीके से और ऐसे हम उल्या को खोल के थोड़ा सा ऐसे लपिट लेंगे एक दो तीन चार पांच पांच वार मैंने इसको लपेशा है और कट कर देंगे यहां से और कट करने के बा पांच आएगे की लिए कि अगर बोला दिए की लिए आज दो यहां यहां इस साइड में लगाएंगे जहां पैटन बना हुआ है उसी साइड में हम नीचे से इसको लेकर आएंगे अच्छे से पकड़ लेंगे सभी को इस तरीके से लेकर आएंगे और यहां से इसको इस तरीके से लेंगे और इसको अंदर लेंगे कोई धगा डीला है तो इक बार तरीके से कहिच देख लेजिए निजले को कौन सा धागा हमारा खीच रहा है तो मैं इस तरीके से लेखिए में लगाया है तो से निदेखले बार चीत करने बरावर करने के लिए यहां से कट कर दूंगी कि इस तरीके से पहुंचों हो चुका है मेरा तयार अब देखे मेरे को नेक पे थोड़ाशा दिजाइन ओड देना है साल चुके की इसम्सकीब सब्सक्राइब साइब तो सब्सक्राइब रागती ग्याई कि दौट करें ग्याई दाट देना है अगर आप चाहें अगर आपको लग रहा है को फाफिक इस से क्यान है लिफ से नहीं ज़ना चाहते हैं और उसके बाद भी अगर खेच रहा है तो आप जित्ती भी चैन स्टिच है एवरी चैन स्टिच में एक डबल क्रोशिया करते हुए इसको कम्पीट कर सकते हुए कि अगर दो राउंड टोटन कम्प्लीट होगी तो जो फर्स्ट राउंड है वह मैं इसमें क्रांड में अप्रत और यह आपको स्टिच राउंड कर दिया है अब कंप्लीट करने के वाद में नेक्स राउंड अपना स्टार्ट करेंगे एक टो तिन की चैन बना लेंगे। अब देखें जो हमने लास्ट अपना कम्प्रिट किया है वह मैं सिंपल जैसे हम डबल क्रोश यह बनाते हैं उस तरीके से किया है अब हम इसमें फ्रेंट पोस्ट करेंगे अब एक हमारी तीन की चैन होगी। जो पर भूशिया में में हमारा दबल कुछिया उसमें से उठाएंगे एक से वाल फुस्त होया और इस तरीके से लेंग प्र áreas एंसमें से सामने के साइट से चैन उसमें से नहीं बनानी है रोफिए डबल कुछियाए कि अंधर से इस तरीका से बनानी है। इस तरीके से जो हमारे डोरी बनाने में भी काफी हेल्प करेगा अगर आप इसमें डोरी लगाना चाहते हैं तो डोरी भी आराम से इसमें आ जाएगी इस तरीके से फ्रेंट पोस्ट के साथ में आम यह पूरा राउन कम्प्लीट करेंगे करें आपको देखा थे राउन कर दिया है अगर श्रीट अगर इस तरीके से एक चैनल लेने के बाद मैं इसको पट कर दूँगी आए यहां से अधिके प्यागा है थोड़ा सा पीछे की साइड में अगर्ण पीछे की साइड में ले जाके इसको जोइन कर देंगे अगर्ण देखे जोईन कर दिया एक साइड दागए इसको कट कर दोगी अगर्ण देखे मैं यहां बनाऊंगी दोरी जो हम इसमें लगाएंगे तो दोरी हम किस तरीके से बनाएंगे एए देखे दोर भागे है मेरे पास प्रींग कर ब्लूश् पिंक और वाइट दो धागे हैं दोनों को हम जितनी हमें लंबी दोरी बनानी है इस तरीके से लेंगे और पूरा इसको खीचके लंबा कर देंगे करें तरफ तरफ टोनों को परावर करना प्रेंगे रही फिर के नोट घा लेंगे यह तो आप इस साइट से ले लेंगे इस तरीके से या फिर इस तहागे को लेंगे निए रही को पहले एक चेन लेंगे कुछ अंधिए कि यह वाला जो द्णा है कि इस तरीकिये को इस तरीके कि इस थारीकिया लुकर हुगए यहाल तोड़ है इस को निथे पचेंच पकड़ाएंगे बिजने यह साथ सब्सक्राइब करें ग्यावर 1,2 चाहिए, य्षिसें दया क्ईूंडों धागे सब्सक्राइब विर से इस तडहिएंगे बन कर आएगी आपको दोरी बन कर आएगी कि अगर आपको मोटी डोरी बनानी है चाही हैम धबल डागे से बना इए इस पतली बना इन सीमय मेरण जम न protections, गाल देखेंगें . अगर आप डोरी को बनाना चाहते हैं तो अगर बना को बनाना बना सकते हैं और ढोरी को बना के कुप्लिट करते हूं फिर आपको देखाते हुआ इस तरह से थे फोरसरती हीरा बनाई है नहीं पर ये टाइट हो लिए तो कंप्लिट कर लेती हुआ कंप्लिट करने के बाद मैं तैयार कर ली है कि फिनिशिंग इसकी बहुत अच्छी है तो चलिए हम इसको डालते हैं पहुंचुके इसमें नेक है हमारा यहां जैसा मैं आपको बतायता है अगर हम कि फ्रेंट पोस्ट करते हैं तो हमें थोड़ा इजी हो जाता है डोरी डालना इसमें कि हमें गैप मिल जाता है डोरी के लिए यहां से हम डालना स्टार्ट करेंगे उपर वाला पार्ट हम छोड़ देंगे यहां से इस तरीके से हम डालेंगे इस तरीके से हम डालेंगे कि यह रोलाद रोल तरो रॉल्प बना के लगा जाएं अधिक यह सीजाए में जोता हैं तो अधिया हैं। दूसरे साइट दाला रोले में लगाएं। जब भी आप पॉम पॉम लगा रहे हैं एक साथ में पहले लाएं। जब हम दूसरा पॉम-पॉम लगाएंगे तो डोरी डालने के बाद में ही पॉम-पॉम इसमें लगाईए नहीं तो फिर प्रॉब्लम आएगा पॉम-पॉम इसमें से नहीं निकलेगा यहां इस तरीके से पॉम-पॉम लगा दिया है एक नोट लगा दूए चुटी सी आपको पहले भी बताया है कि पॉम-पॉम हमें किस तरीके से बनाना होता है अच्छे से नोट लगा देंगे जो एक्स्टा थ्रेड है हमारा हम उसको कट कर देंगे तो देखे फ्रेंस दोरी भी बैना लगा दी है और पॉंचू हमारा बनकर तैयार हो चुका है बहुत ही प्य से दो या तीन तीन डिजाइन आपिसमें कम एक चैन स्टिच यहांगे एक दो तीन चाहरा पांच च्छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा एरा चौधा पंद्रा में 16 शुला शतरह आठारह ऊननिस 20 इकिस बाइस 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 हमारी चैन स्टिच है अगर आप फोड़े रचान के अब चाहई सकते हैं तो बड़े साहरा बच्चे लिए की कर्णा धाला है कर सकते हो लुग चाहरा बढ़े ही। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिये लाइक करिये और सेर गरिये सब्सक्राइब करें आई